Good morning everyone. Today is twenty seventh of January और डे है थर्सडे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। हमने जो वो चैप्टर नंबर थर्टीन जो वो स्टार्ट किया है, थर्टीन पॉइंट वन जो वो हमने पिछले कल कर ली थी। आज हम करेंगे एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू और इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है नंबर पैटर्न, तो वो जो वो कंप्लीट हो जाएगा। पिछले कल हमने कई सारे नंबर पैटर्न के बारे में डिस्कस किया, pattern with addition, pattern with subtraction, magic pattern के बारे में डिस्कस किया, मैजिक ट्रायंगल के बारे में डिस्कस किया, पैटर्न विद डायरेक्शन के बारे में डिस्कस किया, नंबर टावर और कुछ रूल्स के बारे में जो वो हमने डिस्कस किया। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कोडिंग डिकोडिंग। एक छोटे से एग्जांपल से मैं बताता हूँ कि कोडिंग डिकोडिंग का क्या मतलब होता है। कोड मतलब एक कोड बनाना और डिकोडिंग मतलब कि उसको डिकोड करना, उसको जो वो ओपन करना कि क्या बोला जा रहा है, ठीक है। जैसे आपको कोई पूछे कि जैसे इसने जो वो इससे पूछा, ठीक है, ये जो वो यहाँ पे कोई बॉय है, ठीक है, और यहाँ पे कोई गर्ल है, ठीक है। बॉय ने जो वो गर्ल से पूछा कि व्हाट आर यू डूइंग, ठीक है, तुम क्या कर रही हो, व्हाट आर यू डूइंग, ठीक है। गर्ल ने बोला कि जैसे आ, इसने बोला कि सेवन फिफ्टीन लिख लिया, फिफ्टीन एक बार फिर से लिख लिया, फोर लिख लिया, ठीक है, कुछ इस तरह से ऐसे लिख लिया, ठीक है। तो ये जो वो एक कोड इसने दिया, ये जो इसने कोड बताया कि मैं क्या कर रही हूँ, ठीक है। तो बॉय ने जो वो इस कोड को डिकोड करना चाहा तो उसने सोचा कि सेवन, क्योंकि इंग्लिश जो भी हमारे लेटर है, जो भी अल्फ़ाबेट में ट्वेंटी सिक्स लेटर है, तो वही लिखा होगा, ठीक है। तो उसी के बारे में जो वो हमारा आज टॉपिक है, बस एक कोडिंग डिकोडिंग, वैसे और भी टाइप के कोड डिकोड होते हैं, लेकिन आज हम लोग सिर्फ जो वो जो लेटर्स हैं हमारे ट्वेंटी सिक्स वो आपको पता होना चाहिए, उसी से रिलेटेड ये टॉपिक है। तो जैसे सेवन है, आपको पता है कि ये ए आता है हमारे फर्स्ट नंबर पर, बी आता है सेकंड नंबर पर। वैसे आपको पता होना चाहिए कि सेवन पर जो वो जी आता है, सेवन पर जो वो जी आता है, ठीक है। तो इस फर्स्ट जैसे सेवन लिखा है यहाँ पे, तो इसका मतलब जी है, इसका मतलब जी है, ठीक है। और यहाँ पे वन लिखा है फिर इसके बाद, तो इस जैसे वन मान लो वन, वन फिफ्टी नहीं है, वन है, तो इस वन का मतलब फिर ए है, ठीक है, जी ए बन रहा है। तो ऐसे जो वो इस कोड को जो वो डिकोड किया जा रहा है, और जैसे जैसे ये एक पूरा इस इन लेटर्स के साथ जो वो मिला करके एक वर्ड बनेगा तो वो उसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि कोडिंग डिकोडिंग क्या होती है। तो यही जो वो टॉपिक है काफ़ी इंटरेस्टिंग है। बस आपको जो वो आज के दिन क्या करना है, एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू को आज हम कंप्लीट करेंगे। बस आपने जो वो यहाँ पे आ, शायद ये फिल करने के लिए है तो बुक में ही इसको फिल करिए आराम से। आ, और यहाँ पे जो भी होमवर्क रहेगा आपका वो रहेगा कि आपने ए से लेकर के जेड तक ट्वेंटी सिक्स के जो वो नंबर याद करने हैं। जैसे जैसे एच जो वो हमारे एट नंबर पर आता है, जी जो वो सेवन नंबर पर आता है। अगर आपने जो वो ऐसे जो वो आज ही लर्न कर लिया, अभी आप छोटी क्लासेस में हैं, जैसे जैसे आप बड़े होते जाएँगे तब जो वो आपको आगे वाले क्वेश्चन में जो वो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। जब आप बड़े हो जाएँगे, कोई टेस्ट देंगे तो उसमें reasoning पूछी जाती है। reasoning में जो coding decoding के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो अगर आज से ही तुम लोगों को ये लर्न हो जाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी, ठीक है। तो आज इसको लर्न करें। लाइव क्लास में आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं, वहाँ पे मैं मैं जो आपसे ओरली जो वो आ, कुछ क्वेश्चन जो वो इससे रिलेटेड पूछने वाला हूँ, तो इसलिए जो वो इनको अच्छे से लर्न कर लें। जैसे ई का जो कोड होता है वो फाइव होता है, डी का कोड होता है फोर, जैसे सी का होता है थ्री, तो ऐसे ही एच के बाद क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा। आई का क्या हो गया, नाइन हो गया, ठीक है, जी एच आई, ठीक है, ऐसे जो वो आगे तक चलता रहेगा। फिर जे आ जाएगा, फिर के आ जाएगा, जे के एल, फिर M N O P Q R, ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। फिर नाइन के बाद यहाँ पे जे का टेन हो गया, फिर इलेवन आ जाएगा, यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा, यहाँ पे थर्टीन हो जाएगा, यहाँ पे फोर्टीन हो जाएगा, यहाँ पे फिफ्टीन, ऐसे जो वो इसको कंप्लीट करें ट्वेंटी सिक्स तक। आपको बताना चाहिए लास्ट ट्वेंटी सिक्स जो वो जेड जो वो लास्ट नंबर पर आता है तो ट्वेंटी सिक्स नंबर जेड का है, ठीक है। एक्स वाई जेड तीन तो मैंने बता दिए, देखिए twenty five sorry twenty four, twenty five and twenty six, X Y Z twenty four, twenty five, twenty six और A B C D one two three four, A B C D one two three four. अगर ऐसे आप याद रखेंगे तो काफ़ी इजीली जो वो याद रह जाएगा। जैसे फोर फोर के पेयर बनाइए, A B C D one two three four, या तीन तीन के बनाएँगे तब भी अच्छा रहेगा। One two three A B C D E F four five six, F G H six seven eight, ऐसे जो अगर साथ साथ जैसे आपको जो वो नंबर याद है one two three four five six seven eight nine, ऐसे जो जैसे नंबर याद है वैसे जो वन टू थ्री के साथ जो वो आप ए बी सी लर्न करिए, फोर फाइव सिक्स के साथ जो वो आप डी ई एफ याद करिए, ठीक है। जैसे आप जो वो ई एफ जी, जैसे आपने मान लो याद कर लिया ई एफ जी, तो आपको याद होगा सिक्स सेवन एट, तो ई जैसे मान लो जी पूछा है, आपको याद है ई ई एफ जी एच, ठीक है, सॉरी एफ जी एच है, तो आपको याद है एफ जी एच का कोड है सिक्स सेवन एट, तो जी का पूछ रहा है तो six seven eight seven, F के बाद जी आता है सिक्स बाद सेवन आएगा, सेवन जो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे जो आपने याद रखना है, तीन तीन के पेयर बनाइए और याद करिए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसको आप बुक में ही कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए, Ankush wants to write to his friend good luck, what will be what will he write by using the same rule. तो सेम रूल रहेगा, जी का कोड आपको बताना है, ये आपने खुद लिखना है, मैं नहीं बताने वाला। जी है यहाँ पे, जैसे जी डब्ल्यू डी लिखा है, तो जी का कोड आप यहाँ पे देख रहे होंगे सेवन है, ठीक है। H I J K L M N O आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, fifteen पर आ रहा है, तो सेवन के बाद जब वो आ, आप यहाँ पे कॉमास कॉमास तो नहीं लगाना है बीच में वैसे, लेकिन आपने जो वो यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस दे करके यहाँ पे फिफ्टीन लिखी है, क्योंकि दूसरे वाला भी ओ है, तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे आपने थोड़ा सा स्पेस दे करके फिफ्टीन लिखी है, कॉमास लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
डी आपको पता है कहाँ पे आ रहा है, फोर नंबर पे आ रहा है। तो ये जो मैंने four seven fifteen fifteen four जो वो गुड का जो वो कोड बना दिया। बाकी लक एल यू सी के का आप खुद लिखिए, इसको आप खुद प्रैक्टिस करिए। ओके, नेक्स्ट देखिए question number three, if we if we change the rule and write zero in place of A. ये वो रहा है कि अगर रूल्स को जो चेंज किया जाए, ठीक है, तो इसने बोला कि जीरो ए की जगह जो वो जीरो लिखा जाए, ए की जगह वैसे क्या लिखा आपने, वन लिखा, ये बोला कि जीरो लिखिए ए की जगह और वन की प्लेस पर जो वो बी लिखिए। अब जो वो रूल चेंज हो गया एंड सो ऑन, ऐसे ही चलता रहेगा। देखिए ए बोल रहा है कि A B C D E, ये हो रहा था कि जैसे हमने पहले किया, हमने पहले क्या किया, पहले हमने किया कि जैसे वाइट से लिखते हैं, यस, जैसे हमने पहले किया कि ए को वन, बी को टू, सी को थ्री, डी को फोर, ई को फाइव। वैसे इसने बोला कि रूल अब चेंज कर दो, अब जो ए को आप जीरो बोलिए, बी को आप वन बोलिए, ऐसे सीक्वेंस में ऐसे चलता रहेगा, फिर नेचुरल नंबर होल नंबर आगे तक, टू, फिर यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे जो वो फोर आ जाएगा। तो ऐसे भी जो वो इसको लिखना स्टार्ट करिए पूरा। फिर जो वो let us chat लिखा है ना यहाँ पे, let us chat, तो आ, जैसे मैंने यहाँ पे एल ई टी लिखा है ना लेट, ठीक है, तो एल का जो कोड होगा, जैसे आपने जो वो पहले लिख लिया होगा ए बी सी डी, तो एल का जो कोड होगा उसमें से एक माइनस कर दो, ठीक है, जैसे A B C D E F G H I J K L आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, एल आ रहा है यहाँ पे, तो इसका जो कोड है आपने यहाँ पे जीरो रखना है, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह नंबर पर आ रहा है, इलेवन पर आ रहा है। तो यहाँ पे एल का जो कोड होगा वो इलेवन होगा। लेकिन अगर आप दूसरे पैटर्न के साथ देखें जो हमारा रूल है पहले वाला, ठीक है, जैसे ये जो वो वन नंबर पर आता है, तो आपने जो वो ये याद नहीं रखना है कि ए को जो वो जीरो बोलेंगे, आपने सिर्फ उतना याद रखना है जैसे A B C one two three. जैसे आप बोलेंगे कि जे के एल, तो देखिए तीन तीन के पेड़ बना दिए मैंने यहाँ पे, G H I J K L, तो कितने बनाए, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व आ रहा है, टेन इलेवन ट्वेल्व आ रहा है। देखिए टेन इलेवन ट्वेल्व का मतलब यहाँ पे क्या है, टेन इलेवन ट्वेल्व। अब आपको पता है कि इसने बोला कि जीरो को मानिए, मतलब कि ए को जो आप जीरो मानिए, इसका मतलब है वन माइनस कर देंगे, तो एल जो वैसे ट्वेल्व नंबर पर आ रहा है, इससे वन माइनस करिए इलेवन आ जाएगा, क्योंकि इसने रूल चेंज कर दिए। आपने जो नंबर आएगा उसमें से एक माइनस करते चलना है, ठीक है। तो जैसे ई है नेक्स्ट एल ई टी, तो ई जो वो हमारे पास वैसे तो आता है फोर नंबर पर, लेकिन इसने बोला कि रूल चेंज हो गए तो यह आ जाएगा थ्री नंबर पर, तो इलेवन थ्री, ठीक है। तो वैसे आप टी का लिखिए, फिर अस चैट, ठीक है, ऐसे जो आगे तक लिखिए। थोड़ा सा इन डिजिट के बीच में जो वो स्पेस रखिए, जैसे टू डिजिट का नंबर है, जैसे आपने लिखा वन डिजिट का नंबर फाइव, फिर जो टू टू डिजिट का नंबर लिखा आपने ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को साथ में लिखिए। फिर जो जैसे थर्टीन आ रहा है थर्टीन को ऐसे, फोर्टीन आ रहा है फोर्टीन को ऐसे, जैसे सिक्स आ रहा है सिक्स को ऐसे, तो ऐसे थोड़ा सा स्पेस दे करके आगे तक लिखिए। Let us chat लिखा है यहाँ पे, let us chat का मतलब है चलो बात करते हैं या मैसेज करते हैं जो भी, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर था, काफ़ी इजी था और काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो अगर कोई डाउट होगा तो लाइव क्लास में आप पूछिए। और फर्स्ट सेकंड थर्ड को जो आप बुक में जो वो कंप्लीट करिए। हाँ, हो सके तो आप कॉपी पर जो वो ए बी सी डी ऐसे जेड तक जो वो इनके कोड जो वो एक बार लिख लें, क्योंकि लिख लिख के जो वो आपको लर्न होगा। Okay, thank you and have a nice day.